देश सहित प्रदेश भर में आज रामनवमी का पर्व हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। वाल्मीकि रामायण के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को भगवान विष्णु के सातवें अवतार प्रभु राम का जन्म हुआ था। हर वर्ष इसी तिथि पर पूरे देश में रामनवमी बड़े ही धूमधाम के साथ मनाई जाती है। रामनवमी के पर्व पर देश भर में जगह जगह शोभा यात्राएँ निकाली जा रही हैं। वहीं आज अयोध्या के भव्य राम मंदिर में रामलला जन्म महोत्सव भव्य तरीके से मनाया जा रहा है। रामनवमी पर अयोध्या में विराजमान रामलला का दोपहर 12 बजे सूर्य तिलक हुआ और मंदिर में विराजमान रामलला के मस्तक पर तीन मिनट तक सूर्य की किरणों से अभिषेक हुआ। आज रामलला का दरबार श्रद्धालुओं के लिए 20 घंटे खुला रहेगा। श्रद्धालुओं को रात 11 बजे तक मंदिर में प्रवेश करवाया जाएगा। इस बीच रामनवमी के अवसर पर देश विदेश से लाखों की संख्या में श्रद्धालु अयोध्या पहुँच रहे हैं। वहीं रामनवमी का त्योहार चौत्र नवरात्रों का भी आखिरी दिन होता है। इस उपलक्ष्य पर आज प्रदेश भर के सभी शक्तिपीठों में भारी संख्या में माता के दर्शन के लिए बाहरी राज्यों से श्रद्धालु पहुँचे हैं। वहीं मंदिरों में मां दुर्गा की पूजा अर्चना और हवन यज्ञ भी किया जा रहा है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामनवमी के अवसर पर लोगों को शुभकामनाएँ दी हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि रामनवमी सच्चाई और धर्म के मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करती है। उन्होंने कहा कि श्री राम का निरुस्वार्थ प्रेम, वीरता और उदारता के उच्चतम आदर्श मानव जाति के लिए प्रेरणा का स्रोत हैं। वहीं उपराष्ट्रपति धनखड़ ने कहा कि भगवान राम का दिव्य आशीर्वाद लोगों के जीवन को आनंद, शांति और समृद्धि से भर देता है। उन्होंने कहा कि भगवान राम के सिद्धांतों ने सदियों से कई लोगों का मार्गदर्शन किया है। उन्होंने लोगों से भगवान राम के दिखाए गए मार्ग पर फिर से समर्पित होने और उनके आदर्शों का पालन करके एक समृद्ध और मजबूत राष्ट्र के निर्माण के लिए दृढ़ता से काम करने का आग्रह किया। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि पाँच शताब्दियों के इंतजार के बाद इस रामनवमी को अयोध्या में मनाना सौभाग्य की बात है। उन्होंने आशा व्यक्त की कि भगवान राम का जीवन और आदर्श विकसित भारत के निर्माण का मजबूत आधार बनेंगे। उन्होंने कहा कि श्री राम का आशीर्वाद आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को नई ऊर्जा प्रदान करेगा।